आएए चेप्टर 15 में एक्जामपल 12 सॉल्व करते हैं पहले इक्जामपल को समझते हैं एक डब्बे में 100 सेर्ट्स हैं जिसमें से 88 गुड हैं 8 में minor defects हैं और 4 में major defects हैं एक ट्रेडर जिम्मी वही सेर्ट्स एक्सेप्ट करता है जो कि अच्छी है जबकि एक अन्य ट्रेडर सुजाता उन्हीं सर्ट को reject करती है जिन में major defect है तो इस box में से एक सर्ट को randomly रूप से निकाला जाता है तो इसकी क्या probability है कि वो सर्ट जीमी को accept हूँ सकेंड केस में सुजाता रक्सेप्ट आएस question का solution करते है डब्बे में 100 सर्ट है इस डब्बे में से randomly एक सर्ट निकाला जाता है तो जो एक सर्ट निकाला जा रहा है वोक सर्ट इन 100 सर्ट में से कोई भी सर्ट हो सकता है वो एक सर्ट या तो good सर्ट निकल सकता है या फिर minor defect वा यानि total जो outcomes है वो तो 100 ही लहेंगे लेकिन क्योंकि इन्हीं 100 हो में से एक सथ कोई निकलेगा है यानि total possible outcomes जो होंगे वो 100 होंगे there are 100 possible outcomes हैंस number of possible outcomes is equal to 100 question में दिया हुआ है कि Jimmy को वही सथ एक सेप्ट है जो की good सथ है और जिनकी संख्या 88 है Jimmy accepts only good certs number of good certs is equal to 88 hence the number of outcomes favorable acceptable to Jimmy total 88 certs Jimmy को accept है question में दिया हुआ तक Jimmy शिफ good certs accept करता है और total good certs की संख्या जो है वो 88 है तो number of outcomes acceptable to Jimmy is 88 होगा यानि total Jimmy 88 certs सही निकाल सकता है एक एक करके यानि 88 certs जो है वो Jimmy को accept है hence probability of cert is acceptable to Jimmy is equal to 88 जो कि उसे accept है अपान 100 is equal to 0.88 अब हमें second part का solution करना है कि हमें इस बात की probability निकालनी है कि वो certs सुजाता को accept हो question में दिया हुआ है कि सुजाता सिर्फ major defect वाले cert को reject करती है यानि वो 88 good cert को भी accept कर रही है plus 8 cert minor defect वाले भी accept कर रही है यानि 88 plus 8 यानि 96 cert सुजाता accept कर रही है सिर्फ 4 cert वो reject करती है the number of outcomes favorable to सुजाता is equal to 88 जो कि good cert है plus 8 जो कि minor defect वाले is equal to 96 सुजाता सिर्फ major defect वाले cert को reject करती है तो वो good cert और minor defect वाले cert दोनों accept कर रही है तो total number of cert जो accept करेगी वो हो जाएगी 96 88 plus 8 is equal to 96 और इसे हम इस तरह भी निकाल सकते है सुजाता 100 cert में से सिर्फ 4 cert को reject कर रही है जो कि major defect वाले हैं तो 100 minus 4 96 हो जाएगा So probability of cert is acceptable to सुजाता is equal to 96 upon 100 is equal to 0.96 on the पिसर ब neuen कर जो ले दो दो को जाएगे झाल छलने छू पो हम अण कर दो मेंप ऑंध an ही शीर